नमस्कार, इस वीडियो में हम सर्विस एंड टूल में नेक्स्ट स्टॉक रिकंसिलेशन देखेंगे। स्टॉक रिकंसिलेशन यहाँ से आपको टर्न ऑन कर देना है तो आपका स्टार्ट रिकंसिलेशन हो जाएगा। अभी स्टॉक रिकंसिलेशन अगर आप पूरे साल का एक साथ करते हो तो आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। स्टॉक रिकंसिलेशन या फीचर यूज करते हो तो आप फिजिकली जो स्टॉक है और जो सिस्टम में जो स्टॉक है वो डेली बेसिस पर आप रिकंसिलेशन कर सकते हो। अगर डेली बेसिस पर आप रिकंसिलेशन करना चाहते हो तो जब आप स्टाफ को रोल असाइन करते हो तो इन्वेंट्री रिकंसिलेशन का आपको रोल असाइन करना है और डेली में आपको कितनी आइटम काउंट करनी है वो आप यहाँ पर कम ज्यादा कर सकते हो। और स्टॉक एडजस्टमेंट, स्टॉक एडजस्टमेंट का ऑप्शन है। नेक्स्ट ऑप्शन है स्टॉक एडजस्टमेंट का। अगर स्टाफ मेंबर स्टॉक एडजस्टमेंट करेंगे तो यहाँ पर यस रखना है, अगर ऑनर करेंगे तो नो रखना है। स्टॉक एडजस्टमेंट अगर ओनर करेंगे तो उनके अकाउंट में एक रिपोर्ट उनको दिखेगा जो रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हैं और रिपोर्ट में उनको करेक्ट और मिसमैच स्टॉक दिखेगा। अगर स्टॉक मिसमैच है तो वो एडजस्ट भी करवा सकते हैं। अगर स्टॉक एडजस्टमेंट की अथॉरिटी स्टाफ मेंबर को देनी है तो यहाँ से आपको यस रखना है, जिससे कि स्टाफ मेंबर स्टॉक एडजस्टमेंट कर सकते हैं। और ये सेटिंग आपको सेव कर देना है। नेक्स्ट है लॉयल्टी प्रोग्राम। लॉयल्टी प्रोग्राम एक एड ऑन प्लान है। आप अपने कस्टमर को डायरेक्ट डिस्काउंट की बजाय यहाँ पर लॉयल्टी पॉइंट दे सकते हैं, जिससे कि वो लॉयल्टी पॉइंट कलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट परचेज पर वो रिडीम भी करवा सकते हैं, जिससे कि कस्टमर नेक्स्ट परचेज करने आपके स्टोर पर आएंगे। नेक्स्ट है लिंक्ड अकाउंट। अगर आपका मल्टीपल लोकेशन है तो आपका जो मास्टर अकाउंट है उसके साथ में कौन कौन से स्टोर लिंक्ड है तो यहाँ से चेक कर सकते हो। नेक्स्ट है रिपोर्ट इश्यू। आपने कोई भी प्रोडक्ट में मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू रिपोर्ट इश्यू किया है तो उसका पूरा रिपोर्ट यहाँ से दिखेगा। मैनेज आइटम कैटेगरी, आइटम की कैटेगरी हमने यहाँ पर दी हुई है। अगर आपको कोई भी कैटेगरी न्यू ऐड करनी है तो आप कैटेगरी न्यू ऐड कर सकते हो और जो भी कैटेगरी आप ऐड करते हो तो उसके अकॉर्डिंग आप आइटम ऐड कर सकते हो और उसका एक रिपोर्ट भी आप डाउनलोड कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है मैनेज स्टोर क्रेडिट। तो यहाँ से आप अपने स्टोर की डेली बेसिस पर क्रेडिट लिमिट सेट कर सकते हो, तो जिसके अकॉर्डिंग आप एक लाइक आपके डेली सेल है तो उसकी क्रेडिट लिमिट आपको सेट कर देनी है, तो उससे ज़्यादा आप सेल नहीं कर पाओगे। तो एक ये मैक्सिमम आप अपने स्टोर के लिए लिमिट सेट कर सकते हो। Thank you.